Glowing skin home remedy. ये होम रेमेडी इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि 10 मिनट के अंदर आपकी स्किन को ग्लोइंग बना देगा। तो अभी आप देख सकते हो मेरा चेहरा कितना ज़्यादा डल है, मुरझाया हुआ है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बाउल और उसमें मैंने डाल दिया है आधा चम्मच बेसन और आधा चम्मच से भी कम, मतलब चुटकी भर के लगभग मैंने इसमें डाला है हल्दी एंड तीसरा इंग्रेडिएंट है दही। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेके एक अच्छा सा फाइन पेस्ट हमें तैयार कर लेना है। और इस पेस्ट को अपने चेहरे पे पहले तो मैं लगा लूँगी, अप्लाई कर लूँगी ऑल ओवर फेस। बेसन जो है आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा नरिश करता है। Dirt, pollution, black heads, white heads जो भी रहते हैं स्किन पे, उन सबसे स्किन को पहले साफ़ कर देता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, साथ ही साथ ये स्किन वाइटनिंग का भी काम करता है, पिंपल्स वगैरह से छुटकारा दिलाता है। और दही स्किन को स्किन वाइटनिंग तो देता ही है, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बनाता है और मॉइस्चराइज़ करता है। तो इन सबको लगा के उसके बाद इसे छोड़ के सिर्फ पानी से धोना नहीं है, बल्कि आप हल्के हाथों से मसाज करना है। तो जैसा आप देख सकते हो सर्कुलर मोशन में अपवर्ड डायरेक्शन में मसाज कर लेना है। मसाज करने में दो से तीन मिनट लगेंगे, लेकिन अगर आप मसाज कर लेते हो तो आप देखोगे कि आपकी स्किन जो है इंस्टेंट बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाती है, ग्लोइंग हो जाती है। और अगर आपको कोई पार्टी में, फंक्शन में कहीं पे भी जाना हो तो उसके लिए आप मेकअप तो लगाओगे ही। अगर आप मेकअप लगाने से पहले ये होम रेमेडी को अप्लाई कर लेते हैं तो उसकी वजह से आपका मेकअप बहुत ही ज़्यादा स्मूथ दिखता है। तो बस इसे लगाने के बाद 10 मिनट के बाद जो है अपने चेहरे को प्लेन वाटर से धोना है। तो आप देख सकते हो मैं चेहरे को धो के क्या, मैं तो पूरा नहा कर ही आ गई हूँ। और इसे ना इसके बाद कोई फेस वॉश या साबुन नहीं लगाना है और हल्के हाथों से टैप करते हुए चेहरे को पोंछ लेना है, पानी को सुखा लेना है। और अभी आप खुद देख सकते हो कि मतलब जब नहीं लगाया तब मेरी स्किन कैसी डल और मुरझाई हुई थी और अभी इंस्टेंटली मेरे चेहरे पे कितना अच्छा निखार आ गया है। तो।